College college reopen in MP. मध्य प्रदेश में आठ महीने बाद फिर खुलेंगे कॉलेज। कोरोना गाइडलाइन के पालन के साथ अध्यापन प्रारंभ हो सकेगा। न्यूज़ कब की है? Wednesday twenty fifth November two thousand twenty nine fifty one A M. News कौन से न्यूज़पेपर की है? तो है यहाँ पर नई दुनिया या नव दुनिया। भोपाल से न्यूज़ निकल कर आई है। मध्य प्रदेश में सरकारी और प्राइवेट कॉलेज आगामी एक दिसंबर से पुनः खुल जाएँगे। कक्षाओं में प्रोफेसरों समेत विद्यार्थियों को भी उपस्थित होना होगा। कोरोना के संक्रमण के कारण पिछले आठ महीने से प्रदेश समेत देश भर के कॉलेज बंद थे। अब कॉलेज खोलने का निर्णय उच्च शिक्षा विभाग ने लिया है। उच्च शिक्षा मंत्री डॉक्टर मोहन यादव का कहना है कि कॉलेजों में विद्यार्थियों के शिक्षण के साथ साथ सभी सुरक्षा का पूरा ध्यान रखा जाएगा। उन्होंने कहा कि उच्च शिक्षा विभाग के सरकारी और प्राइवेट कॉलेजों की यूजी व पीजी की कक्षाओं में प्रवेश के लिए अंतिम चरण या अंतिम दौर के प्रवेश प्रक्रिया आयोजित की जा चुकी है। यह ऑनलाइन प्रवेश का पांचवा चरण था। फिलहाल यूजी प्रथम वर्ष की कक्षाओं में करीब एक लाख अड़तीस हजार सीटें खाली रह गई है, जबकि पीजी प्रथम सेमेस्टर की कक्षाओं में नब्बे हजार सीटें खाली रह गई हैं। अतः इस साल यह सीटें खाली रहेगी। उच्च शिक्षा मंत्री यादव ने कहा कि कॉलेज संचालित करने के दौरान कोरोना से बचने के लिए जारी की गई सरकार की गाइडलाइन का पूर्ण पालन सुनिश्चित किया जाएगा। सरकारी कॉलेजों में अध्यापन कार्य के साथ प्रभारी प्राचार्यों का काम संभाल रहे अधिकारियों अर्थात प्रभारी प्राचार्यों को अध्यापन कार्य से मुक्त किया जाएगा। इसके साथ ही सभी कॉलेज से तीन वरिष्ठ प्रोफेसरों का प्रशिक्षण कार्यक्रम आयोजित किया जाएगा। उन्होंने कहा कि विभाग में लंबित पेंशन प्रकरणों का जल्द निराकरण कर दिया जाएगा। विश्वविद्यालय कॉलेज की परीक्षाएँ आयोजित हो सके, इसके लिए नए सिरे से प्रक्रिया तय की जाएगी। इसके लिए समिति गठित की जाएगी।